आँखों में चश्मे का नंबर क्यों लगता है और इसका उपाय क्या है? आँखों में नंबर का चश्मा लगने के कई ज्ञात और अज्ञात कारण हो सकते हैं, जिसको आँख के अंदर एनाटॉमिकल और फिजियोलॉजिकल कारणों के माध्यम से आसानी से समझा जा सकता है। कॉर्निया या पुतली के कारण आँख की पुतली का कर्वेचर यदि सामान्य न होकर थोड़ा असामान्य हो जाए या कॉर्निया सामान्य से अधिक कॉन्वेक्स या फ्लैट हो जाए तो आँख के अंदर जाने वाली प्रकाश की किरणों को पुतली रेटिना के ऊपर फोकस न करके रेटिना के आगे या रेटिना के पीछे फोकस करती है, जिससे व्यक्ति को स्पष्ट नहीं दिखाई देता है। आँख की लंबाई के कारण समानतः आँख की लंबाई 22 से 24 मिलीमीटर होती है, लेकिन यदि आँख की लंबाई सामान्य से कम या अधिक है तो आँख के अंदर जाने वाली प्रकाश की किरणें रेटिना के ऊपर फोकस न होकर रेटिना के आगे या पीछे फोकस होती हैं, जिसके कारण व्यक्ति को स्पष्ट दिखाई नहीं देता है। प्राकृतिक लेंस के कारण जब आंख के अंदर मौजूद प्राकृतिक लेंस का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स बदल जाता है तो प्राकृतिक लेंस थोड़ा ठोस हो जाता है, जिससे लेंस के अंदर कॉन्वेक्स पावर बढ़ जाता है, जिसके कारण लेंस आंख के अंदर जाने वाली प्रकाश की किरणों को रेटिना के ऊपर फोकस न करके थोड़ा आगे फोकस करता है। प्रकाश की किरणों को रेटिना के ऊपर फोकस न होने या रेटिना के आगे फोकस होने के कारण व्यक्ति की दृष्टि कम हो जाती है। किसी भी कारण से जब आंख के अंदर जाने वाली प्रकाश की किरणें रेटिना के ऊपर फोकस न होकर रेटिना के आगे या पीछे फोकस होती हैं तो इस स्थिति को दृष्टि दोष कहते हैं। यदि प्रकाश की किरणें रेटिना के आगे फोकस होती हैं तो माइनस नंबर का चश्मा लगता है और यदि प्रकाश की किरणें रेटिना के पीछे फोकस होती हैं तो प्लस नंबर का चश्मा लगाना पड़ता है। माइनस नंबर प्रकाश की किरणों को फैला देता है, जिससे रेटिना के आगे फोकस होने वाली प्रकाश की किरणें रेटिना के ऊपर होने लगती हैं और प्लस नंबर प्रकाश की किरणों को कन्वर्ज करता है, जिससे रेटिना के पीछे फोकस होने वाली प्रकाश की किरणें रेटिना के ऊपर फोकस होने लगती हैं, जिससे व्यक्ति को स्पष्ट दिखने लगता है, जिससे उस व्यक्ति की आंखों की दृष्टि पुनः सामान्य हो जाती है। इस माइनस या प्लस नंबर का चश्मा सामान्य दृष्टि बनाए रखने के लिए उस व्यक्ति को लगाना पड़ता है। समानतः माइनस दो से तीन नंबर का चश्मा अधिकतर व्यक्तियों को लगता है, लेकिन यदि इससे ज़्यादा नंबर का चश्मा आता है तो इस स्थिति को आँख का हाई मायोपिक कंडीशन कहते हैं। इसका अपने आप में कुछ कॉम्प्लिकेशंस होते हैं जिनको जानने और निदान के लिए समय समय पर नेत्र विशेषज्ञ से आँखों की जांच अवश्य कराते रहना चाहिए। यदि आपको नम, माइनस नंबर का चश्मा लगता है तो चश्मा आपको हमेशा लगा कर रखना चाहिए, बिना चश्मे के आपको बिल्कुल नहीं रहना चाहिए। यदि ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दूसरों को शेयर करें। बहुत बहुत सा धन्यवाद।